हलो दोस्तों मैं दिपिक आप सब का मिकेनिकल स्टडी की तरफ से स्वागत करती हूँ अपन फिजिक्स के टोपिक कर रहे थे जिनमें अपना नेक्स टोपिक रहेगा द्रव्वे के या पदाट के सामाने गुण प्रोपर्टींज और मैटर जैसा कि आपका ऑफिशन नोटिफिकेशन आचुका है आपको पता है आपके CBT 1 वह पूरा non-technical जिसमें पूरे के पूरे क्या है non-technical subject जबकी CBT 2 जिसमें पूरे के पूरे है technical subject तो मेरी आप सबके लिए की एक advice है कि अभी सिर्फ आप CBT-1 पर focus करें, क्योंकि CBT-1 होगा आपका शायद अप्रेल और में में, तो आपके पास sufficient time है इसकी preparation करने के लिए, CBT-2, CBT-1 का result declare होगा, उसके बाद CBT-2 का exam होगा, और आपको इस duration में sufficient time बिल जाएगा, कि आप CBT-2 के लिए खुद को prepare कर सके, तो मेरा फिलाल यही कहना है, कि खुद को prepare करो CBT-1 के लिए, तो हम थोड़ा सा CBT-1 के लिए थोड़ा सा discuss कर लेते हैं, जैसा कि आपको पता है, CBT-1 में, एक रहेगा topic, maths वाला, यानि maths वाला पार्ट रहेगा एक, एक रहेगा reasoning वाला पार्ट, एक रहेगी general science, एक रहेगा general awareness, हम बात करते हैं सिर्फ यहाँ पर general science की, यहाँ पर total जो question आएंगे 100 questions, ठीक है, general science के होंगे 30, 100 question आएंगे 90 minute में आपको attempt करने, यानि की one and half hour में आपको 100 question attempt करने, जिसमें general science के होंगे 30, 25 reasoning, 30 आप में maths वाले portion से आएंगे, ठीक है, general awareness के हैंगे 50 question, तो यह आपके total हो जाते हैं कितने, किते question हो जाते हैं, total हो गए 25, 15, 40, 70, 30, 100, 100 question आए आपके 90 minute में, one and half hour में, फिर अपने बात करते हैं फिलाल general science की, यहां पर क्या है, आपकी speed बहुत matter करेगी, speed के साथ आपको यहां ध्यान रखना होगा, क्या question बहुत ही easy आने वाले हैं, क्योंकि आपके online exam होगा, तो आपको ध्यान रखना है सबसे पहले, 30 question और 15 question, बिलकुल भी time consuming नहीं होगे, क्योंकि यह theory वाले question है, आपको देखना है option टिक करना है, इन में क्या है आपको, इन 55 question के लिए आपको अपनी speed को maintain करना होगा, यहां पे आपको theory अच्छे से cover करनी है, यहां पे आपको अपने topic wise अपनी speed को बढ़ाना होगा, जितने हो सके, यहां पर आपको question practice करनी होगी, आपन सबसे पहले general science वाला portion cover करेंगे, उस और आपको उनकी practice करनी है, ज्यादा से, ज्यादा, general science का इन उनने level बोला है, 10th, class तक का level रहेगा इसका, वहीं से इसके question पूछे जाएंगे, तो आप regular हो जाओ general science के लिए, कि रोज इसके topic बढ़ो, क्योंकि यह 30 questions जो है न, अगर आपने यहां पर, 30 questions यहां पर, 30 में से 25 questions अगर आपने यहां पर correct कर लिए, तो आप बाकियों से काफ़ी difference create कर जाओगे, क्योंकि reasoning और math में भी, बच्चे speed maintain करनी पड़ेगी, यहां पर आपका basic knowledge check किया जाएगा, तो आपको, हम आप general science में आगे बढ़ते हैं, हमने physics से शुरुआत कर रखी है, और definitely exam से पहले हम video upload नहीं हो पाए, उसके लिए sorry, क्योंकि थोड़ा सा business schedule था, इसलिए थोड़ा delay हो गया, बट अब हम regular रहेंगे, topic wise अपना syllabus cover करेंगे, और general science से बात करते हैं, और मेरी आपको यही कहना है, कि जिन बच्चों को required है कि हमें coaching करनी है, वो coaching join कर सकते हैं, जिनको लगता है, क्य कर सकते हैं, तो यह decision हमेशा self का ही होता है, क्या आपका self stamina कितना है बैठी रहने का, तो वो बात है, अब हम general science में physics की शुरुवात कर चुके थे पहली, physics में, next topic है अपना, properties of matter, द्रव्वे के सामाने गुण, सबसे पहले हम discuss करने हैं, phage, यानि कि अवस्था, कि matter, यानि कि पदार्थ की कितनी अवस्था हैं, ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं याँ पर, कि matter, यानि पदार्थ की कितनी अवस्था हैं, first phase, solid, यानि कि थोस, second phase, यानि कि liquid, यानि कि gas, third phase, यानि कि, sorry, liquid, यानि कि द्रव, third phase है gas, और जो fourth phase है, चोथी अवस्था है, वो कौन सी बताएगी है, plasma, जिसमें क्या होती है, आइनिक रप gases होती हैं, ionized gases होती है, plasma में, last है, बोस, ironstein condensate, यह है plasma, यह है बोस, ironstein condensate, हमने यहाँ पर क्या किया, हमने द्रव की चार, sorry, matter की चार रवस्थाओं, यानि द्रव्वे की चार रवस्थाओं के बारे में डिस्कस किया, जिनमें पहली है, solid यानिकी toast, second liquid, third है gas, फिर यहाँ पर मैंने एक fourth अवस्था, जिसकी fourth stage, जिसकी अभी खोश कीगी, वो है plasma, और उसके बाद सबसे नवीन, या फिर सबसे, अभी, recently जिसकी खोश कीगी, वो अवस्था है, बोस, ironstein condensate, इसमें detail में जाहें भी न बता देती है, molecule के बीच की distance सबसे कम होती है, किसके बीच में, solid के बीच में, क्योंकि solid के जो molecules होते है, वो बहुत पास-पास होते है, ठीक है, अब आपको एक बात बताती हूँ, जो लगने वाला attraction force है, वो बीच की दूरी के वितकरमानुपाती है, हम पढ़ चुके है, ठीक है, तो ज attraction force होगा, जो क्या होगा, दूरी के वितकरमानुपाती होगा, तो solid के जो molecules है, उनके बीच की distance होगी सबसे कम, जबकि उनके बीच में, जो लगने वाला attraction force है, इन तीनों की comparison कर रहे है, solid, liquid और gas की attraction force होगा सबसे ज़्यादा, gases के molecule के बीच की जो distance है, वो होगी सबसे ज़्यादा, यह आपको पता है, इसलिए इसके distance अगर ज़्यादा है, तो लगने वाला जो attraction force होगा molecule के बीच में, वो क्या होगा सबसे कम, तो यह दो point ध्यान रखने है, सबसे पहले हमने शुरुआत की किस्से, शुरुआत की सबस state मैंने बताई, प्लाज्मा, नेक्स्ट है बोस आइंस्टें कंडेंसेट, इसलिए वाँ लगने वाला जो attraction force है, वो सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि वहाँ पर molecule के बीच के जो distance है, वो सबसे कम है, गैसे की बात की, गैसे के molecule के जो बीच की distance है, वो सबसे ज़्यादा है, इसलिए वाँ लगने वाला जो attraction बल या attraction force है, वो सबसे कम होगा, अब अपन बात करते हैं सबसे पहली property, elasticity के बारे में, हम one by one सारी property discuss करेंगे, सबसे पहले पढ़ते हैं अपन, elasticity, यानि की परत्यास्ता, सबसे पहली property है, elasticity, elasticity, यानि की परत्यास्त था, इसको समझने के लिए हम एक example लेते हैं, और उससे इसको समझने की कोशिश करते हैं, हमने एक object लिया, ये एक object या एक वस्तू है, जिसकी ये है इसकी length, यानि की लंबाई, ये है इसका, इसकी perpendicular dimension, यानि diameter, या फिर कुछ भी यहाँ पर होगी, इसकी width होगी, जो भी वो D मैंने, lateral और longitudinal, ठीक है, दोनों मैंने यहाँ पर dimension मानले, एक object है, जिसकी width है मानलो D, जिसकी लंबाई है, या length है L, अब हम इस पर लगाते हैं, एक force, ठीक है, statement ये है elasticity का, जब किसी वस्तू पर हम बल लगाते हैं, ठीक है, परत्यास्ता या elasticity का statement ह जब किसी वस्तू पर या object पर external force अप्लाई किया जाता है, बाहिये बल लगाया जाता है, तो उस इस्तिती में, उस object की length, volume या shape, क्या बोला मैंने, length, या dimension, जो भी dimensions हैं, वो length, इसके volume, और इसकी shape, में क्या आ जाते हैं, changes आ जाते हैं, परिवर्तन आ जाते हैं, क्या बोला, statement मैंने ये बोला, जब किसी object पर अपन external force अप्लाई करते हैं, तो उसकी length, volume और shape, volume भी dimension पर depend करेगी, dimension अगर change हो गए, तो volume change होगा, अगर इनके dimension change होगे, तो definitely वहाँ पर shape भी change, यानि आकरती भी change हो जाएगी, ठीक है, जब किसी object पर हम external force या बाहिये बल लगाते हैं, उस force लगाया, तो इसकी dimensions वगरा change होगे, लेकिन जब हम इस force को remove करते हैं, तो body जो है, या object जो है, वो क्या है, अपनी original dimensions, यानि कि अपनी पहले की जो स्तिती थी, उसमें वापस आ जाता है, तो वो limit ही क्या कहलाती है, वो properties, material की जो property होगी, जो इसको वापस इसकी original position में लेके आ रही है, वो property ही क्या कहलाती है, elastic city, यानि कि परत्यास था, मैं फिर से repeat करती हूँ definition, definition यह है, हमने इस object पे force लगाया, ठीक है, जैसे for example, आप rubber है, उसको आपने elongate किया, elongation के बाद एक limit के बाद वो break हो जाता है, लेकिन break होने से पहले जब तक आप उसको elongate कर रहो, force लग मैंने यहां क्या बताया, सबसे पहले मैं definition बता देती हूँ English में, when an external force is applied on a body, the length, volume and shape of the object will changes, but when the external applied force removed, the body regained its original length, volume and shape, that property of object is known as elasticity, जब किसी वस्तू पर बाहिये बल लगाया जाता है, तो उसकी लंबाई, आयतन और आकर्ती में changes यह परिवर्तन आ जाते हैं, जब हम उस बाहिये force को हटाते हैं, तो जो वस्तू है, वो वापस अपनी प्रारंबिक सिती में आ जाए, तो वो क्या कहलाती है, elasticity या पर्त्यास कैलाती है, यह जो हम भायये force लगा रहे हैं इस force को हम बोलते हैं, deforming force, यानि कि हिंदी में बताएं, तो विरूपक बल, इस भायये bang ko ही हम क्या बोलते हैं, external force को हम बोलते हैं, deforming force, यानि कि विरूपक बल, एक तरीके से अगर देखें, तो elasticity क्या है, जो क्या करती है, परिवर्तन का विरोध करती है या फिर इसको बोल सकते है resistance to changes एक तरीके से जो elasticity है वो solid की property है किसकी है elasticity solid की property है ये भी ध्यान रखना है second चीज क्या है ये परिवर्तन का विरोध करते है मतलब changes का oppose करती है elasticity property क्योंकि उसमें deformation को resistance प्रवाइड कराती है को परत्यास्ता यानि की elasticity अगर क्या है एक limit तक, for example हम रबर के example से ही समझते हैं, एक limit तक जब हम उस पर force या भाहिये force, भाहिये बल या external force अप्लाई करते हैं तो हमने एक limit तक force को बढ़ाते जा रहे हैं, पहले कम force लगाया, फिर छोड़ दिया फिर धीरे-धीरे हम उसको बढ़ाते ही जा रहे हैं उस force की value को तो क्या होता है, एक limit तक वो वापस अपनी original shape में आ जाती है और एक limit के बाद उसमें क्या होता है, उसकी आकरती में वापस original condition नहीं आ पाती उसमें कुछ deformation आ जाता है विरूपन आ जाता है तो जिस limit तक वो अपनी original shape में वापस आ पाती है वो limit क्या कलाती है वो limit कलाती है, elastic limit यानि कि परत्यास्ता सीमा exam में अगर question आए कि elastic limit क्या है तो elastic limit वो सीमा है बलकि जिस limit तक अगर हम force लगाते हैं और force हटाते हैं तो body अपनी original object अपनी original situation में वापस आ जाए, वो limit ही क्या कलाती है elastic limit, मतलब elastic limit के अंदर, body के अंदर कोई deformation या विरूपन नहीं होता है इस limit के बाहर अगर अपन force लगाते हैं, इस limit के बाहर, तो body के अंदर क्या आ जाता है आकरती बदल जाती है इसकी shape में changes आ जाते है length में change आ जाएंगे, volume में change आ जाएंगे, तो उसको अपन क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं अपन विरूपन, यानि की deformation तो body में या object में क्या जाएगा, deformation ठीक है, सबसे पहले हमने या शुरुवात की elasticity से ठीक है, elastic limit की मैं फिर से definition बता देती हूँ कि जब हमने deformation जो deforming force apply किया है उसके magnitude, यानि परिमान की वह सीमा या वह limit जब तक अगर हम force लगाएं और हटाएं तो body अपनी original shape को regain कर लें elastic limit के बाद अगर आप force apply करते हो जैसे माल लो elastic limit तक माल लो force है 8 newton ठीक है, 8 newton तक आपने कितने भी force apply किये न 7 newton, 6 newton, 4 newton तो जो object है, वो force हटाने पर अपनी original shape में आ जाएगा लेकिन elastic limit के बाहर अगर आप force apply करते हो, तो force हटाने पर उसमें कुछ deformation यानि विरूपण रहे जाएगा permanently, वो remove नहीं होगा, तो वो है elastic limit इससे बाहर force apply करने पर body में deformation आ जाता है, जिसको बोलते हैं विरूपण या फिर deformation कहा गया, ठीक है next, इसी में आगे एक definition ही से अपन पढ़ते हैं, किसकी stress और strength की जो mechanical और civil के student है, वो इस definition से काफी अच्छे से वाकिफ हैं, कि ये actually में stress और strength होता क्या है, but यहाँ पर क्या है, हम जो ये general science पढ़ा रहे हैं, वो सभी branches के लिए common है, इसलिए मैं यहाँ पर इसको अच्छे से ही explain करूंगी, ताकि बच्चों को बाकी जो remaining students है उनको भी ये चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, stress और strength, stress यानि की प्रतिबल इसको हिंदी में बोलते हैं, stress को प्रतिबल strain को बोलते हैं, विकर्ती ठीक है? stress को बोलते हैं, प्रतिबल और strain को बोलते हैं, विकर्ती ठीक है, सबसे पहले हम stress को देखते हैं कि stress क्या होती है stress होता है, यहाँ आपने force apply किया और हम मानते हैं इसका जो cross section area था object का वो है A तो जो stress है वो आप बताता है क्या force applied per unit area यानि की unit area पर कितना force apply किया गया है वो कहलाता है stress stress इसे यहाँ डिटेल में आपको जाने की ज़रत नहीं है सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है stress क्या बताता है, एक object लिया हमने उस पर force apply किया तो उसके अंदर उसका cross sectional area A है तो per unit area हमने कितना force apply किया वो ही क्या है stress या फिर परतिबल कि 116 पर हमने कितना बल लगाया तो stress की unit क्या होगी Newton per meter square या फिर यही unit pressure की भी होती है Newton per meter square unit किसकी होती है pressure की भी होती है या फिर इसको बोल सकते है Pascal दोनों unit आपको ध्यान रखनी है stress को परतिबल force applied per unit area परति 116 पर पर कारे करने वाले बल को ही क्या बोलते है परतिबल या stress Newton per meter square इसकी होगी unit next आपने बात करते है strain क्या है हमने elastic limit के बाहर इसमें force लगाया force लगाने के बाद इसकी length में change हो गया एक object लिया मैंने यहाँ पे इसको यहां से समझते है initial इसकी जो length थी वो है L जब इसपे हमने एक force अप्लाई किया external force अप्लाई किये F तो इसकी length अब हो गई बढ़के L प्लस डेल्टा L definitely यहाँ पर जो यह D माइनस डेल्टा T क्योंकि अगर length बढ़ेगी जिस dimension के along मतलब जिस dimension के along force अपन अप्लाई करेंगे उसमें हमेशा व्रदी या increment होगा और जो letter या 90 डिगरी पर जो होगी dimension उसमें decrement होगा साफी समझ में आती है चीज इस direction में अगर आप force अप्लाई करोगे तो यह dimension reduce होगी यह dimension increase करेगी तो length बढ़के या लंबाई बढ़के हो जाएगी L प्लस delta L और जो width हो जाएगी D minus delta D तो जो strength बताता है strength क्या होते है दो तरीके के होते है एक तो होता है longitudinal strain एक होता है lateral strain यहां मैं बता रही हूँ strain के बारे में दो तरीके के strain होते है एक होता है longitudinal strain दूसरा होता है lateral strain सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसकी longitudinal strain की जिसको बोलते हैं अपन हिंदी में अनुदेर्दे विकर्ती और जो lateral strain है उसको अपन बोलते हैं lateral को बोलते हैं पार्सविक विकर्ती ठीक है यह मैंने बताई कि इसकी definition longitudinal और lateral की अब इसको पढ़ते हैं कि longitudinal क्या होता है longitudinal वो बताता है यानि अनुदेर्दे बताता है कि जिस direction में अपने जिस दिशा में अपने बल लगाया उस दिशा में dimension में कितना change हुआ तो हमने force लगाया था length के long ठीक है length की तो parallel है तो यहाँ पर कितना change हुआ delta l चेंज कितना हुआ delta l ही तो change हुआ है upon में original या फिर प्रारंबिक वो dimension कितनी थी delta l upon l लेटरल स्ट्रेंड बताता है कि जिस दिशा में बल को apply किया उसके लमवत या perpendicular direction में dimension में कितना change हुआ यहाँ कितना change हुआ delta d, perpendicular direction में तो delta d, upon में वो original कितना था d, यह होती है lateral strain यहाँ से एक चीज धिहान रखनी है कि strain की को unit नहीं होती है, क्योंकि change in length, meter, length, meter तो यह एक unit less, वीमा हीन एक quantity है कौन, strain यानि की विकर्थी, यहाँ पर अपने बात की stress और strain के बारे में इसको फटा-फट revise करते हैं और आगे बढ़ते हैं हमने सबसे पहले elasticity को समझने के कोशिश की कि elasticity क्या होती है, elasticity बताती है कि कि किसी object पर आपने बाहिए बल लगाया और उसकी dimensions में जो changes हुए, force को हटाने पर वो original अपनी situation में आ जाती है object तो ये जो property है उस material की, वो क्या कलाती है, elasticity, जो depend करेगी material पे, कौन सा material है, उस material के लिए property क्या होगी, अलग-अलग फिर मैंने बताया कि एक limit तक अगर हम बल लगाते हैं, तो जो object है original situation में आ जाता है, एक limit के बाद वो अपनी original situation में नहीं आता है उसमें कुछ ने कुछ विरूपन आ जाता है, या विकरती आ जाती है, वो ही limit के अकलाती है, elastic limit, अगर object अपनी original situation में ना आ पाए, तो उसी को अपन बोलते हैं, deformation या फिर विरूपन, फिर हमने यहां पर definition समझने ही कोशिश की, stress और strength की, तो यहां पर हमने देखा, जो stress है, वो क्या define करता है, stress यहां define करता है कि किसी object पे लगने वाले per unit area पे कितना force लग रहा है, वो quantity define की हमने क्या है, stress per unit area, जिसकी unit मैंने बताए, newton per meter square, इसी stress को बोलते हैं प्रतिबल या पासकल इसकी unit होगी, strain याने की विकरती, इसको समझने के लिए हमने क्या गया, किसी object पे F force apply किया, इसकी लंबाई के along, लंबाई के समांतर, तो यहां पर क्या है, लंबाई में बढ़ेगी, L plus delta L, और इसकी जो wind है, वो D minus delta D, तो दो तरीके के strain होते हैं, एक होता है longitudinal strain, longitudinal होता है, अनुदेर्दे, जो होता है किसके along, force इस direction में अपने apply किया है, उसके parallel लगता है, इसको हमने लिख दिया delta L upon L, तो इसकी जो unit होगी, वो विमाहीन होगा ये, क्योंकि meter upon meter, next है lateral strain, यहां पर जो dimension में change होगा, वो force के perpendicular direction वाला लेंगे, और upon में original dimension लेंगे, तो यहां पर लिखा आपने delta L upon L, और delta D upon D, तो यह मैंने हम यहां पर बताया, कि जो strain है, वो क्या है एक विमाहीन रासी है, यानि कि unit less quantity है,